Hello students, कैसे आप सब? मेरा नाम सलमान है और आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं ट्रैक बॉल क्या होता है? अगर आपने fundamental के बाकी के वीडियोस नहीं देखे हैं, तो आप i-button में जाके उसे देख सकते हैं या फिर आप वीडियो के description में जाके fundamental की जो playlist है उसकी link आपको मिल जाएगी, वहाँ पर जाके आप सारे की सारे वीडियोस देख सकते हैं तो आज की इस वीडियो में हम समझने वाले हैं trackball क्या होता है और इसका use क्या होता है? तो trackball एक input device है से हम pointing device भी बोलते हैं ये Sam mouse के जैसा ही होता है इसमें एक rubber की ball होती है जो हमारे अंगूठे के नीचे होती है और इसमें साथ साथ में कुछ buttons भी होते हैं जो हमारे अंगूलियां उसके उपर होती है ये जो हमारा mouse है इस तरीके से हमें जो हमारा normal mouse होता है उस दिया जाता है और हमारी जो उसमें ball होती है एक उसके उपर हमारा अंगूठा होता है और जो अंगूलियां होती है उनके buttons पर होती है तो आप जब हमें जो pointer होता है तो screen पर उसे घुमाने के लिए आप जो ball को जैसे ही move करते हैं तो pointer screen पर move होता है और जब आपको right click वगए से उनके सहायता से आप कर सकते हैं जो इसकी लोगप्रिता है जो वो laptop के कारण होई है क्योंकि इसमें जो होता है वो आपके mouse के लिए एक touch वाला area होता है वहां से आप इस तरीके से move करते हैं laptop में उसी तरीके से आप track ball का use करते हैं तो track ball जो है वो एक input device है ज्यादा तर इस और mouse का इस्तेमाल आप move करके करते हैं उसे ऐसी घुमा कर या फिर इधर उदर करके करते हैं उसमें एक laser light होती है जिसकी सहायता से हमारा normal mouse काम करता है mouse कगर वीडियो नहीं देखा तो एक बार जरूर से देखें ताकि आपको समझ में आए कि mouse और track ball में अंदर क्या है तो इ अब इस Kirill ball का इस्तेमाल जादा तर आप normal पहले किया जाता था भौत कम किया जाता है जादा तर जगाओं पर नहीं किया जाता है और जो optical mouse से इसी का इस्तेमाल किया जाता है तो इस वीडियो में हमने समझा trackball को उमीद है यह trackball आप सबको पसंद आओगा पसंद आदो वीडियो को like ज़रूर करते है चैनल को subscribe करते हैं साधी साथ comment ज़रूर करें वीडियो आपको कैसा लगा अगर और भी आप इसी तरह के वीडियो देखना चाहते हैं तो description में जाके या i button में जाके बहुत सारे वीडियो देख सकते हैं चैनल मिलते हैं किसे इन्य वीडियो में तब तक के लिए चैनल बनने में